हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel target with Ajay sir में। आज मैं आपके लिए 13 जून 2020 के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस इस वीडियो में लेकर आया हूं, जो आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट रह सकते हैं। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो के अंत तक हमेशा बने रहें। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। आज का पहला क्वेश्चन होगा, हाल ही में विश्व बाल श्रम निषेध दिवस कब मनाया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, 12 जून को विश्व बाल श्रम निषेध दिवस मनाया गया। ठीक है, और इसका उद्देश्य बाल श्रम की समस्या का समाधान एवं प्रत्येक बच्चे को उनका अधिकार पहुंचाना है। ठीक है, भारत की केंद्र सरकार ने 1986 में बाल श्रम निषेध और निषेध और नियम अधिनियम पारित किया। इस अधिनियम के अनुसार बाल श्रम तकनीकी सलाहकार समिति नियुक्त की गई। इस समिति की सिफारिश के अनुसार खतरनाक उद्योगों में बच्चों को नियुक्ति निषिद्ध करना है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन होगा, भारत में एशियाई शेरों की आबादी 523 से बढ़कर कितनी हो गई है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, 674। भारत में एशियाई शेरों की संख्या 674 हो गई है, जबकि पहले 523 थी। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। थर्ड क्वेश्चन होगा, जावेद इकबाल बानी कहाँ के उच्च न्यायालय के न्यायाधीश नियुक्त हुए हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, जम्मू कश्मीर के। हाल ही में जावेद इकबाल वानी जम्मू कश्मीर के उच्च न्यायालय न्यायाधीश नियुक्त हुए हैं। ठीक है, तो यहाँ के हैं लेफ्टिनेंट गवर्नर गिरीश चंद्र मुर्मू। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फोर्थ नंबर क्वेश्चन होगा, रूस के अलेक्जेंडर शस्टोव के डोपिंग टेस्ट में फेल होने फेल होने पर कितने साल की प्रतिबंध लगाया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, 4 साल के लिए अलेक्जेंडर शस्टोव के डोपिंग टेस्ट में फेल होने पे 4 साल का प्रतिबंध लगाया है। ठीक है, तो और यह पूर्व यूरोपीय हाई जंप्स चैंपियंस अलेक्जेंडर शस्टोव पर 4 साल का बैन लगाया गया है। ठीक है, तो ये ये प्रतिबंध लगाया है डोपिंग ने तो आए जानते हैं डोपिंग के बारे में। डोपिंग का मतलब है कि खिलाड़ियों का, खिलाड़ियों द्वारा उन पदार्थों का सेवन करना जो शारीरिक क्षमता बढ़ाने के मदद करता है और इससे वह अपनी क्षमता से ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन करता है। ठीक है, चलते हैं next question. Fifth number question होगा, स्टैंडर्ड एंड पुअर्स के अनुसार वित्त वर्ष 2020-21 में भारत की जीडीपी में कितने प्रतिशत संकुचन रहने का अनुमान है? तो इसका राइट आंसर होगा option D, minus five percent संकुचन रहने का अनुमान लगाया है। ठीक है, अगले वर्ष, अगले वित्त वर्ष 2021-22 में विकास दर प्लस एट पॉइंट फाइव रहने का संभावना है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन होगा, फिच रेटिंग्स ने अगले वित्त वर्ष 2021-22 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, 9.5%। वित्त वर्ष 2021-22 में जीडीपी 9.5 रहने का अनुमान लगाया है फिच रेटिंग्स ने। मौजूदा वित्त वर्ष में भारत का जीडीपी माइनस फाइव पॉइंट संकुचन हो सकता है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सेवन नंबर क्वेश्चन होगा, न्यूज मीडिया एसोसिएशन द्वारा स्थापित दक्षिण एशिया क्षेत्रीय स्थानीय ब्रांडों में, ब्रांडों की श्रेणी में ग्लोबल मीडिया अवार्ड 2020 के विजेता कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एबीपी। एबीपी है ग्लोबल मीडिया अवार्ड 2020 के विजेता। ठीक है, तो यहाँ पे बात हुआ है क्षेत्रीय और स्थानीय में एबीपी है और ग्लोबल और नेशनल में है। यहाँ पे ग्लोबल, यदि यहाँ पे ग्लोबल और नेशनल हो जाए तो उसमें है जागरण प्रकाशन। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एट नंबर क्वेश्चन होगा, national institutional ranking frameworks India ranking 2020 के अनुसार उच्च शिक्षा संस्थानों में सर्वश्रेष्ठ, सर्वश्रेष्ठ स्थान कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा option, option C, IIT Madras. ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नाइन नंबर क्वेश्चन होगा, छोटे व्यवसाय व्यवसायों की वसूली में मदद के लिए किस कंपनी ने एमएसएमई गति कार्यक्रम शुरुआत की है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, अमेजन ने एम एस एम ई गति शुरुआत की है। अमेजन ने छोटे व्यवसायों की वसूली में मदद के लिए एम एस एम ई गति कार्यक्रम की शुरुआत की है। ई कॉमर्स दिग्गज सूत्र लघु और मध्यम उद्योगों और स्टार्टअप को उनके कार्यों और संचालन को शुरू करने में मदद करेगा जब पूरे देश में कार्य कार्यों को फिर से खोला जाएगा। पहल के तहत उत्पादों को विक्रेताओं द्वारा उद्यम ग्राहकों के प्रदर्शित किया जा सकता है ताकि वे थोक आदेश प्राप्त कर सकें। यह पहल समझौतों तथा पहुंच बनाने में स्टार्टअप की सहायता करेगी जो उन्हें कार्यकालों पर एक नए सामाजिक व्यवस्था को परिभाषित करने में अवसर प्रदान करेगा। ठीक है, तो ये लॉन्च किया है अमेजन ने। तो आइए जानते हैं अमेजन के बारे में। इसका स्थापना 5 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को हुआ था और इसका मुख्यालय है सिएटल वाशिंगटन के, यूएसए के सिएटल वाशिंगटन में। ठीक है, और ceo हैं जेफ बेजोस और संस्थापक भी हैं जेफ बेजोस। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। टेंथ नंबर क्वेश्चन होगा, हाल ही में किस संगठन ने भारत का पहला बिजनेस टू बिजनेस आभासी व्यापार मेला आयोजित किया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, ई पी सी एच ने बिजनेस टू बिजनेस भारत का पहला आभासी मेला आयोजित किया है। हस्तशिल्प निर्यात संवर्धन परिषद ने भारत के पहले बिजनेस टू बिजनेस आभासी व्यापार मेले का आयोजन किया है, जिसमें कई घंटों और प्रतिबंधों के कारण मांगों में गिरावट को शामिल किया गया है। ई पी सी एच ने भौतिक मेले के विकल्प के रूप में एक आभासी मंच का निर्माण करने के लिए अपने विदेशी खरीदारों और घरेलू विक्रेताओं के डेटा का उपयोग किया था। मेले का आयोजन शारीरिक स्टॉलों के साथ 10 वर्षों से किया जा रहा था। ठीक है, चल चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इलेवन नंबर क्वेश्चन होगा, पद्मश्री से सम्मानित प्रीतम सिंह का हाल ही में निधन हो गया, वह किस वर्ष पद्मश्री मिला था? ठीक है, उन्हें किस वर्ष पद्मश्री मिला था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, 2003 में प्रीतम सिंह को प्रदम पद पद्म श्री मिला था। ठीक है, और प्रीतम सिंह आईआईएम लखनऊ के पूर्व निदेशक थे। ठीक है, चलते हैं ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन की तरफ। ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन होगा, कोविड नाइन्टीन से सबसे ज़्यादा सुरक्षित 200 देशों की सूची में भारत किस स्थान पे है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन A 56। Bharat कोविड नाइन्टीन से सबसे ज़्यादा सुरक्षित दो सौ देशों में देशों की सूची में भारत का स्थान है 56। ठीक है, और यह रिपोर्ट हांगकांग की डीप नॉलेज ग्रुप द्वारा जारी किया गया है। और प्रथम स्थान पे है स्विट्जरलैंड, अंतिम स्थान पे है साउथ सूडान। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। थर्टी नंबर क्वेश्चन होगा, किस राज्य ने गायों की सुरक्षा और उनके वध को रोकने के लिए गोवध निवारण संशोधन अध्यादेश को मंजूरी दी है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, उत्तर प्रदेश राज्य ने गायों की रक्षा और उनके वध को रोकने के लिए गोवध निवारण संशोधन अध्यादेश को मंजूरी दी है। उत्तर प्रदेश में गायों की रक्षा करने और उनके वध को रोकने के लिए सरकार ने मंगलवार को एक मसौदा अध्यादेश को मंजूरी दी, जिसके तहत अधिनियम 10 साल सश्रम कारावास की सजा के साथ 5 लाख रुपए तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। ठीक है, चलते हैं लास्ट वीडियो क्वेश्चन की तरफ। कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, किसने कोविड नाइन्टीन से बचाव के लिए फार्मूलेशन अनन्या जल आधारित कीटाणु नाशक स्प्रे तैयार किया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, डाइट ने कीटाणु नाशक स्प्रे तैयार किया है। ठीक है, तो इस स्प्रे का इस्तेमाल आम आदमी से लेकर कोई भी व्यक्ति और हेल्थ केयर वर्कर्स तक कर सकता है। ठीक है, तो ये क्या है डाइट ने, तो यहाँ पे बात हुआ डाइट का, तो आइए जानते हैं डाइट के बारे में। इसका फुल फॉर्म होगा defence institute of advance technology और इसे हिंदी में उन्नत प्रौद्योगिकी रक्षा संस्थान कहते हैं। और स्थापना हुआ था डाइट का 1952 में और मुख्यालय है महाराष्ट्र के पुणे में। और वाइस चांसलर, चांसलर हैं सीपी नारायण, सीपी राम नारायण। ठीक है, चलते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ। कल के लिए क्वेश्चन होगा, इसका राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। हाल ही में किस देश ने कोविड नाइन्टीन मरीजों के उपचार के लिए प्लाज्मा नेटवर्क लॉन्च किया है? तो इसका राइट, राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि आपको आप वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में बताएं आपको कैसा लगा है वीडियो। आप हम इस वीडियो का पीडीएफ हमारे Telegram channel target with Ajay sir से डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching, have a good day.